Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो हमारे ब्लॉग की शुरुआत हो गई है और इधर हमारा खाना बन रहा है। तो सब्ज़ी पक रही है चूल्हे पर और अभी सेकेंगे रोटियां। आटा भी मैंने लगा दिया है। और इन दिनों में हमारे यहाँ लाइट नहीं आ रही है तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। फ़ोन भी हमारा चार्ज नहीं है, तो सुबह से मैंने कोई भी ब्लॉग शूट नहीं किया है। सिर्फ दस परसेंट हमारे फ़ोन में बैटरी है और अभी हम फ़ोन को चार्ज करेंगे, उसके बाद से ही ब्लॉग बनाएंगे। तो इधर हमारा तब तक खाना भी बन जाएगा और थोड़े बहुत जो हमारे काम है वो भी हो जाएंगे। तो सुबह के जो काम थे वो तो हो चुके हैं थोड़े बहुत, और नहा चुके हैं, पूजा पाठ हो गई है। और आज भी सुबह का मौसम काफ़ी अच्छा है, चारों तरफ से बिल्कुल बादल खुले हैं, धूप भी निकली है, बहुत तेज़ धूप निकली है। लेकिन जो है ना कि दोपहरी में थोड़े से बादल आ जाते हैं तो उसकी वजह से थोड़ी बहुत बारिश भी होती है, बस हल्की बारिश होती है, ज़्यादा नहीं। और सुबह से तो बहुत अच्छा मौसम रहता है, धूप भी बहुत तेज़ हो जाती है और गर्मी भी बहुत तेज़ है। तो इधर हमारी सब्ज़ी बन रही है, बस बन गई है सब्ज़ी, अभी रोटियां सेकेंगे। और यहाँ पर लगी थी मूंगफली, तो आज पापा मार्केट लेकर गए हैं सारी मूंगफली को। और यहाँ पर बंदर ने खाई है मूंगफली, तो यहाँ पर कुछ छिक्कल भी पड़े हैं मूंगफली के। और कई दिनों से मूंगफली सूख रही थी, तो अच्छे से मूंगफली सूख भी गई थी, तो आज गई हैं मार्केट को बिकने के लिए। तो अभी चलते हैं फ़ोन को चार्ज करने के लिए। आरोही चली गई हैं स्कूल और आरोही के पापा भी अभी जाने वाले हैं दुकान पर। तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है लाइट की वजह से, लगभग तीन चार दिन हो भी गए हैं लाइट हमारे यहाँ नहीं आ रही है। और अभी लग भी जाएंगे, बोल रहे हैं आरोही के पापा अभी लगभग दस बारह दिन लग जाएंगे तब लाइट आएगी। तो देखते हैं कि कब तक लाइट जो है ना कि नहीं आ रही है। और और सभी लोग हैं नीचे, ननद जी, देवरानी जी, आरब के मालिश हो रही है, तेल लग रहा है। और बुआ है पीछे वाले घर में। और बुआ जो है ना कि अभी थोड़ा वो है ना कि आज मट्ठा भी बनाएंगे, वो भी आप सभी के साथ में शेयर करेंगे। तो आज पहली बार मट्ठा बनाएंगे, जो हमारी नई वाली भैंस आई है उसके दूध का पहली बार मट्ठा बनाएंगे। तो वैसे दूध तो सभी लोग खा रहे थे, लेकिन अभी मट्ठा नहीं खाया था, तो आज मट्ठा बनाएंगे। और इधर हम चार्जर को लेकर आए हैं फ़ोन लगाने के लिए। तो है ना कि छोटी सी ये हमारी प्लेट रखी है, तो इसकी वजह से जो हमारे फ़ोन नहीं चार्ज हो रहे हैं। और घर में फ़ोन तो कई हैं, लेकिन प्लेट छोटी सी है और पंखा भी चलता है अरब के पास में, तो फ़ोन बहुत ही मुश्किल से चार्ज हो पाता है।
तो आज थोड़ा सा अभी चार्ज करेंगे, उसके बाद में ब्लॉग शूट करेंगे, क्योंकि ब्लॉग भी बनाना ज़रूरी है। अब हमारे जो ब्लॉग हैं रोज़ के रोज़ ही आते हैं। सुबह से हम ब्लॉग को शूट करते हैं और शाम के टाइम में एडिटिंग करके सुबह के टाइम दूसरे दिन हम वही वीडियो अपलोड करते हैं। तो रोज़ ब्लॉग भी बनाना ज़रूरी है। तो कई दीदियों ने हमारी पहले बोला था कि आपके ब्लॉग जो है ना कि लेट आते हैं, आप इतने दिन के बाद ब्लॉग पहुंचाती हो। तो इसी वजह से मैंने अब नियम बना लिया है कि एक दिन का ब्लॉग जो है ना कि दूसरे दिन ही पहुंचा देते हैं आप सभी के पास में। और इधर हमारी चूल्हे की पुताई भी करनी है, अभी जो बाहर चूल्हा जलाया था कल, तो यहाँ पर पुताई भी करेंगे और जो ये फट्टी अट्टी पड़ी है उसको भी घरी करके रख देंगे। तो मूंगफली चली गई है, इसी से ढक कर रखी थी शाम के टाइम में। तो अभी ये सब भी काम अभी हमें करने हैं। तो अब चलते हैं, पहले फ़ोन को चार्ज करते हैं, उसके बाद में और कुछ काम करेंगे, आप सभी के साथ में शेयर करेंगे।
तो बुआ इधर मट्ठा फिराने लगी हैं। जो हमारी नई वाली भैंस आई है उसका ये मट्ठा पहली बार हमारे यहाँ बन रहा है। वैसे दूध तो सभी लोग खा रहे थे, लेकिन अभी तक बुआ ने मट्ठा नहीं बनाया था। तो आज बुआ ने मट्ठा बनाया है, लेकिन गर्मी की वजह से मक्खन नहीं निकल रहा था, क्योंकि गर्मियों के दिनों में थोड़ा सा मक्खन निकलने में टाइम लग जाता है। तो पानी में तो बुआ ने वैसे रख दिया था ठंडा होने के लिए, लेकिन अभी भी मक्खन नहीं निकला है। तो बुआ उधर मट्ठा फिरा रही हैं और तब तक हम आ गए थे छत पर, क्योंकि थोड़ा बहुत फ़ोन हमारा चार्ज हो गया है। तो मैंने कहा जो हमारे काम पड़े हैं जल्दी जल्दी से कर लेते हैं। वैसे उतनी देर से भी हम काम में ही लगे थे, क्योंकि जो नीचे के काम थे थोड़े बहुत मैंने संभाल लिए हैं और अब आ गए हैं छत पर। तो जो ये फट्टा पड़ा था इसको भी घरी करके रख देते हैं और यहाँ पर चूल्हे की पुताई भी करनी है। तो अभी जो है ना कि हमारी ननद जी और देवरानी जी जाएंगी दवाई लेने के लिए। तो तब तक मैंने कहा कि जो छत पर के काम हैं वो ख़त्म कर लेते हैं। तो आज आरव को भी लेकर जाएंगे, क्योंकि उस दिन आरव ने बहुत ज़्यादा हम लोगों को परेशान कर लिया था, क्योंकि पास का ही आरव दूध पीते हैं तो उसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। वैसे जो बच्चे ऊपर का दूध पीते हैं दूधी वाला, तो उससे दिक्कत नहीं होती है, तो बच्चों को पिला दो दूध और खेलते रहते हैं। लेकिन आरव जो है ना कि पास का ही दूध पीते हैं, तो कभी-कभी तो हम भी आरव को पास का जो है ना कि अपने पास का पिला देते हैं, लेकिन हमारे पास उतना दूध नहीं है जितना कि बच्चे की माँ के पास में होता है। तो आज मैंने कहा कि आरव को लेकर ही जाना। तो अभी वो लोग तैयार हो रहे हैं, खाना आना खा रहे हैं। तो खाना आना खाकर फिर तैयार होकर जाएंगे और आरव भी साथ में ही जाएंगे। तो तब तक मैंने कहा कि जो हमारे छत पर के काम हैं वो ख़त्म कर लेते हैं, क्योंकि फिर नीचे ही देखने पड़ेंगे सारे काम और वहीं पर रहना पड़ेगा नीचे ही। बहुत जल्दी से बंदर आ जाते हैं और कुत्ते भी आ जाते हैं, तो घर में भी रुकना पड़ता है, एक लोगों को ज़रूर ही रुकना पड़ता है। तो आज बरोसी की भी मैंने कहा पुताई कर देते हैं। और जो बरोसी में राख थी, राख भी बहुत जल्दी से हो जाती है, बरोसी हमारी भर जाती है। तो राख को मैंने कर लिया है तसले में और बरोसी को खाली कर लिया है और जो आग थी वो हम मैंने की है इसमें नई वाली जो आग थी थोड़ी सी ही थी, जो सुबह के टाइम अभी खाना बना है। तो बरोसी की भी मैंने पुताई कर दी है अच्छे से, क्योंकि बरोसी की अब की बार मैंने पुताई नहीं की थी, तो आज मैंने कहा बरोसी की भी पुताई कर देते हैं और चूल्हे की पुताई करेंगे। तो पहले मैंने कहा यहाँ बाहर वाले चूल्हे की पुताई कर देते हैं, तब तक थोड़ा बहुत हमारा चूल्हा जो गर्म है ठंडा हो जाएगा, तो फिर अंदर वाले चूल्हे की पुताई करेंगे। तो यही सारे काम यहाँ छत पर हो जाते हैं। तो जो है ना कि अब हम जो है ना कि दोपहरी में भी चूल्हे की पुताई कर देते हैं, तो शाम के टाइम में यहाँ पर चूल्हा जला लेते हैं और सुबह के टाइम में अंदर का चूल्हा जलाते हैं, तो थोड़ी सी आराम हो जाती है, क्योंकि शाम के टाइम में खुले में खाना बनाते हुए अच्छा लगता है, यहाँ पर थोड़ा सा अंदर पड़ जाता है। और इधर आरव तैयार हो गए हैं, आरव की मम्मी तो जा रही हैं दवाई लेने के लिए, आरव को बुआ लेकर गई हैं क्योंकि ऑटो यहीं से मिल जाता है, तो यहीं से ये लोग चले जाएंगे बैठकर। और आ-, आरोही के पापा बहुत जल्दी से ही चले गए थे खाना खाकर, तो आज ये लोग जाएंगे ऑटो से। तो ये लोग तो चले गए हैं और उसके बाद में फिर हम लग गए थे अपने कामों में फिर से दोबारा से। तो ये कपड़े थोड़े से पड़े थे धुलने के लिए, तो कपड़े इधर हम धुल कर लाए हैं, डाल देते हैं सूखने के लिए। तो दोपहरी में ज़रूर ही इन दिनों में थोड़ा सा मौसम ख़राब हो जाता है, तो यही सोचते हैं कि जितनी जल्दी से हमारे कपड़े धुल जाएं उतनी जल्दी से ही हमारे कपड़े सूख जाएंगे, क्योंकि दोपहरी के बाद में फिर कपड़े नहीं सूख पाते हैं। और अभी भी आप सभी देख सकते हैं कि धूप कम हो गई है, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया था। तो इतने टाइम से ही जो है ना कि धूप चली जाती है और बहुत ही कम धूप निकलती है, तो कपड़े फिर नहीं सूख पाते हैं। हल्के वाले कपड़े तो सूख जाते हैं, लेकिन जो भी मोटे कपड़े होते हैं वो नहीं सूख पाते हैं। और इधर बुआ ने कंडे भी बिछा रखे हैं सूखने के लिए, क्योंकि बारिश की वजह से थोड़ा बहुत जो ईंधन हमारा है वो गीला हो गया है और ईंधन को सुखाना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि ईंधन अगर हम सुखाएंगे नहीं धूप में फिर जल चूल्हा जलाने में दिक्कत हो जाती है, तो उसकी वजह से ईंधन को भी सुखाना पड़ता है। तो ईंधन को आज बुआ ने अच्छे से सुखा लिया था, धूप में डाल दिया था, थोड़ा बहुत सूख गया था। और इधर जो है ना कि हमारे सारे काम हो चुके हैं घर के। उसके बाद में मैंने कहा कि कुछ ना कुछ आज चलो बनाते हैं, क्योंकि ऐसे खाली भी, अ, बैठना अच्छा नहीं लगता है और गर्मी की वजह से कुछ काम भी नहीं जो है ना कि ऐसे अच्छा भी नहीं लगता है और नींद भी नहीं आती है गर्मी की वजह से। तो मैंने कहा कि कुछ ना कुछ चलो बनाते हैं, तो वही यहाँ पर कुछ बनाने की कोशिश करेंगे, तो आप सभी को भी दिखाते हैं। लेकिन कुछ अच्छे से नहीं बन पाया था, आप सभी बताना कि कैसा बन पाया था या नहीं, आप सभी देखना। तो यहाँ पर आरोही भी आ गई थी स्कूल से, तो आरोही जो है ना कि आते ही नीचे के कपड़े निकाल देती हैं गर्मी की वजह से, और ऊपर के कपड़े तो चाहे कितने भी पहने लेकिन वो नहीं निकालेंगी।
और आरोही की शैतानियाँ आप सभी देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा जो है ना कि शैतानियाँ कर रही हैं। तो यहाँ पर जो मैंने कपड़े एक कतरन वाले निकाले हैं वो उन्हीं से खेल रही हैं। और यहाँ पर दीदी के लड़के भी थे, तो सभी लोगों को ये दिखा रही थी अपनी जो शैतानियाँ कर रही हैं कि कितने ज़्यादा हम अच्छे लग रहे हैं, खुश हैं। तो हम मना भी कर रहे थे कि इनसे जो है ना कि खुजली पड़ने लगेगी अगर हाथ पैरों में लग जाएंगे, क्योंकि काफ़ी दिनों के ये कपड़े रखे हुए हैं। तो आज मैंने कहा इनको भी थोड़ा सा ठिकाने लगा देते हैं। वैसे तो तकिया हम बनाने वाले हैं, लेकिन तकिया अभी नहीं मैंने बना पाई है, क्योंकि जो इनके हम कवर बनाएंगे तकिया के वो अभी मैंने कपड़ा नहीं ले पाया है। तो जब हम कपड़ा ले पाएंगे तभी हम तकिया बना पाएंगे। तो तब तक मैंने कहा कि थोड़ा बहुत कपड़ा इसी में यूज करते हैं और कुछ ना कुछ करते रहो तो अच्छा लगता है। तो इतने टाइम गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो गई है। तो यहीं पर हम लोग आ गए हैं और हमारी दीदी का जो बेटा है वो भी यहाँ पर बैठा है, हमारी हेल्प करा रहा है। तो थोड़ी सी हेल्प इन्होंने करा दी थी, तो थोड़ा सा जल्दी हो गया था। तो यहाँ पर आज हम बनाएंगे पायदान, जो कि पैर पोंछने के लिए। तो एक ही हमारे पास है और एक और होना चाहिए, ज़रूर ही होना चाहिए, क्योंकि एक जो है वो बाहर की साइड में डाल देते हैं तो फिर अंदर जब हम आते हैं तो बहुत ज़्यादा पैर गंदे होते हैं कभी-कभी। तो पोंछने के लिए नहीं कुछ था, तो हम कपड़े से हम लोग पोंछते थे, तब आरोही को चढ़ाते थे। तो इसी वजह से जो है ना कि एक दूसरा पायदान हो जाएगा तो यहीं पर बिछा देंगे और अच्छे से उसमें पैर पोंछ कर ही हम लोग जो है ना कि बिस्तर पर जाएंगे, तो हमारे जो है बिस्तर भी जल्दी से गंदे नहीं होंगे। तो वही हम बनाने की कोशिश यहाँ पर कर रहे हैं कि देखते हैं कि कैसा बनता है। वैसे ज़्यादा तो अच्छा नहीं मैंने बना पाया था, लेकिन जैसा बना पाया था बना अच्छा था, क्योंकि एकदम से जब इस पर पैर रखते थे तो बहुत ही अच्छा लग रहा था, एकदम से गुदगुदे से, एकदम से छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने इसमें जो कतरन किया था वो इसमें भरा था। तो यहाँ पर तीन जो है ना कि मैंने ये गुल्ले जैसे बड़े-बड़े से बनाए हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम लग रहा था, तो मैंने कहा तीन जो है ना कि बड़े-बड़े बना लेते हैं और बाकी के छोटे-छोटे बनाकर लगा देंगे, तो अच्छा लगेगा, दिखने में भी अच्छा लगेगा और हमारा जल्दी से बन भी जाएगा। तो बनाने में बस लगे हुए हैं। और यहाँ पर बड़ी अम्मा भी बैठी हुई थी, जो कि बड़ी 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 अम्मा, और जो हमारी दूसरे नंबर की बड़ी अम्मा है वो भी यहाँ पर बैठी हुई थी। का कई लोग यहाँ पर बैठे थे, तो सभी लोग बातें भी करते जा रहे थे और हमारे जो है ना कि काम भी होते जा रहे थे, क्योंकि जब कोई अगर बातें करने वाला मिल जाए फिर थोड़े बहुत जो हमारे काम हैं जल्दी से होने लगते हैं। और बड़ी अम्मा तो जो हमारी बड़ी वाली बड़ी अम्मा है वो अक्सर कर जो हमें कुछ काम करते हुए देखती हैं तो अक्सर कर हमारे साथ में बैठ जाती हैं और बातें करने लगती हैं। तो यहाँ पर बड़ी अम्मा काफ़ी टाइम तक बैठी थी और जो दूसरे नंबर की बड़ी अम्मा थी वो थोड़े से जल्दी से ही चली गई थी। और यहाँ पर जो हमारी दीदी के लड़के हैं उन्होंने बहुत सारी हेल्प कराई थी। तो जब तक हमारा बन नहीं गया था तब तक वो नहीं गए थे, लास्ट तक लगे रहे थे। और आरोही भी यहाँ पर शैतानियाँ अपनी दे रही थी, तो सबसे ज़्यादा जो है ना कि आरोही ही यहाँ पर शैतानियाँ दे रही थी। और हमारी ननद जी भी थी, तो वो भी यहाँ पर हैं, थोड़ी देर के लिए आई थी, क्योंकि उनको भी बहुत सारे काम हो जाते हैं, तो थोड़ा सा काम में हमारे जो है ना कि इन कामों में हेल्प नहीं करा पाती हैं, लेकिन और जो काम है वो तो करवा देती हैं साथ में, तो हम उनसे बोलते भी नहीं हैं कि नहीं ये काम भी करा दो। तो यहाँ पर थोड़ी देर के लिए हमारी ननद जी भी आई थी देखने के लिए, बातें आतें करने के लिए। तो इधर जो है ना कि बन जाए उसके बाद में ये सारे जो गोले गोले हैं बड़े से ये बना लेते हैं और छोटे वाले भी बना लेते हैं। तो इधर मैंने सारे गोले जो हैं वो बना लिए हैं। अब बस टाँकना मैंने शुरू कर दिया है, तो इनको टाँक देते हैं। वैसे तो मैंने देखा था कि बीच बीच से ही टाँकते हैं, लेकिन जो ये मैंने बड़े बड़े बनाए हैं तो ये किनारे से ही टाँकेंगे, नहीं तो फिर निकल जाएंगे। तो कुछ मजबूती के वजह से मैं इस तरीके से इनको टाँक रही हूँ। और वैसे तो ये जीन्स से भी सिर्फ बन जाते, जो जीन्स की पैंट होती है, ये कपड़ा होता है, इससे भी खाली बन जाता पायदान, लेकिन मैंने कहा कि इससे खाली नहीं बनाएंगे, वो ज़्यादा दिन नहीं चलेगा और अच्छा भी नहीं लगेगा। तो हमें चाहिए था जो है ना कि पैर पोंछने वाला, अच्छे से पैर पोंछ जाएं और धूल मिट्टी बिल्कुल हट जाए। और इस तरीके से कपड़े से बिल्कुल नहीं धूल मिट्टी हटती है, तो इसमें पोंछने से एकदम से जो धूल मिट्टी लगी होगी वो सब छूट जाएगी पैर से। तो ये वाला मैंने बनाया है। तो जितने अच्छे से जैसे दिखाया था उस तरीके से मैंने नहीं बना पाया था। ऐसा नहीं है कि मैंने उसी तरीके से बनाया, उस तरीके से नहीं बना पाया है। थोड़ा बहुत जो है ना कि अलग तरीके का हो गया है, लेकिन फिर भी बना अच्छा था। तो पूरा बना लेते हैं, फिर आप सभी को दिखाते हैं। और किनारे में हम थोड़ा सा कपड़ा भी लगाएंगे, जो कि किनारी अच्छी लगे। तो थोड़ा सा मैंने कट भी कर दिया है, थोड़ा सा गुलाई में कर लिया है। वैसे चौकोर बनाया था थोड़ा सा, लेकिन फिर मैंने थोड़ा सा गुलाई में कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने सारे जो है ना कि गोले टाँक लिए हैं और अब किनारे में लगा देते हैं थोड़ा सा कपड़ा, तो दिखने में थोड़ा सा अच्छा लगेगा, तो लगा देते हैं। और टाइम तो वैसे इसमें बहुत ज़्यादा लग गया था और टाइम की वजह से ही मैंने जो है ना कि बड़े बड़े गोले बनाए हैं। तो मैंने कहा जल्दी से बन जाए और जो है ना कि अच्छा भी लगे। तो वैसे दिखने में तो अच्छा लग रहा है, लेकिन ज़्यादा रंग बिरंगे भी नहीं लग पाए हैं, लेकिन सिर्फ काले काले ही पता चल रहे हैं, क्योंकि काले वाले ज़्यादा, काला कपड़ा हमारे पास ज़्यादा था और बाकी के जो कपड़े हैं वो कम थे। इसमें थोड़े से जो है ना कि और कलर के कपड़े होते तो और भी अच्छा लगता थोड़ा सा।
और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। तो इधर हमारा पायदान भी बन चुका है, तो बस थोड़ा सा कपड़ा लगाना बाकी रह गया है, तो बस जल्दी जल्दी से लगा लेते हैं। और यहाँ रूम की करनी है हमें साफ़ सफाई, तो बहुत ज़्यादा जो है ना कि कपड़ा फैल चुका है और काफ़ी रूम भी हमारा गंदा हो गया है, क्योंकि आरोही ने सबसे ज़्यादा गंदा किया है। तो जल्दी से बस इसको बना लेते हैं, उसके बाद में यहाँ पर लगा देते हैं झाड़ू। तो अभी टाइम भी है थोड़ा सा, फिर उसके बाद में हम बनाएंगे खाना। तो इधर हमारा पायदान बनकर तैयार हो गया है, तो पहले झाड़ू यहाँ पर लगा लेते हैं, उसके बाद में हम अच्छे से यहाँ पर जो है ना कि बिछा देंगे इसको। तो बहुत ज़्यादा जो है ना कि कपड़ा इधर से उधर हो गया था, तो झाड़ू लग गया है हमारा, बाहर की साइड में थोड़ा सा लगा देते हैं। और फिर जो है ना कि खाना बनाएंगे, क्योंकि टाइम भी खाना का भी हो चुका है। तो फिर अगर जल्दी से ना बनाओ, फिर थोड़ी सी देरी कर दो, फिर अंधेरा हो जाता है। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।